आज का हमारा टॉपिक है एस ब्लॉक एलिमेंट्स। जैसा कि आप सब जानते हो, पीरियोडिक टेबल फोर ब्लॉक्स में डिवाइड किया है इसको, S block, P block, D and F block. मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने ये याद किए भी होंगे, अगर तो अटामिक नंबर के हिसाब से याद किए हैं नाइन टेंथ में, लेकिन ये अलेवन ट्वेल्थ में ये मेथड चेंज हो जाता है। हमको और आपको भी ये ग्रुप वाइज याद करने हैं एलिमेंट कि फर्स्ट ग्रुप और सेकंड ग्रुप की कुछ ट्रिक्स मैं आपको बताता हूँ, और आप, मुझे उम्मीद है कि आप पूरी तरह से इनको अच्छी तरह से याद करोगे और ऐसे ही दो लाइनें बनाकर, दो ग्रुप बनाकर और दो बॉक्स बनाकर बार-बार लिखोगे और बोलोगे। चलो स्टार्ट करते हैं। ग्रुप फर्स्ट, जैसा टॉप पे लिखा हुआ है एस ब्लॉक और ब्रैकेट में ये भी लिखा है एन एस वन से लेकर टू तक। चलो इसको मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन पहले हमने इनके नाम और अटामिक नंबर याद रखने हैं ठीक ठाक, सिंबल, नेम और अटामिक नंबर, उसके साथ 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 बैलेंस इलेक्ट्रॉन भी याद रखेंगे। तो पहला ग्रुप शुरू होता है हमारा फर्स्ट पीरियड से, यहाँ जैसे यहाँ ऊपर लिखा हुआ है फर्स्ट, फिर सेकंड पीरियड, फिर third period, fourth, five, six and seventh period. There are seven period in the periodic table. तो hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium and francium. फिर सुनिए, hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium and francium. Hydrogen का सिंबल एच, लिथियम का सिंबल एल आई। इसको ऐसे याद रखना है, एल कैपिटल लेटर में होता है और आई स्मॉल में। जब भी दो अल्फ़ाबेट से कोई सिंबल बना होगा तो पहले वाला कैपिटल लेटर और उसके साथ वाला स्मॉल लेटर में। सोडियम का सिंबल एन ए, पोटाशियम का के, रुबिडियम का आर बी, सजीशियम का सी एस और फ्रेंशियम का एफ आर। तो अगर आप इसको ऐसे नहीं याद कर सकते हो, प्ले वे मेथड से भी इसको बच्चे याद करते हैं। मैं आपको बताता हूँ, इसकी ये ट्रिक बनाई है, हलीना की रब से फरियाद। हलीना, हलीना, ह से आ गया एच, ली एल आई से लिथियम, ना एन ए से सोडियम, की की से के, अरब आर बी रुबिडियम, से सी एस, फरियाद एफ आर। हलीना की रब से फरियाद, ऐसे भी आप याद रख सकते हो। लेकिन आपको स्पेलिंग, सिंबल, इनकी पोजीशन, ये पूरा याद होना चाहिए। फिर इसको, इसका हमने एटॉमिक नंबर कैसे याद रखना है उसके लिए भी मैं आपको बताता हूँ। फर्स्ट पीरियड में हाइड्रोजन है, इसमें आप दो प्लस करोगे तो नीचे वाले का एटॉमिक नंबर आ जाएगा, उसका आ गया थ्री, क्योंकि वन में प्लस टू करेंगे तो थ्री बन गया। फिर इसमें एट प्लस करना पड़ता है, एट प्लस किया तो अलेवन, फिर इसमें फिर एट प्लस करेंगे थर्ड वाले में तो फिर आ जाएगा नाइनटीन। इसमें आपने एटीन प्लस करना है, थर्टी सेवन आ गया। फिर एटीन प्लस करेंगे फिफ्टी फाइव, और लास्ट वाले में थर्टी टू, सिक्स में प्लस करेंगे तो लास्ट वाला आ जाएगा एट्टी सेवन। फिर सुनिए two eight eight eighteen eighteen और थर्टी टू प्लस करते जाएंगे हम। फिर सुनो two eight eight eighteen eighteen और थर्टी टू प्लस करते जाएंगे तो हमारे पास आगे वाले के एटॉमिक नंबर आते जाएंगे। पहला आपको पता है कि हाइड्रोजन। ऐसे ही group second of the periodic table, हाँ फर्स्ट ग्रुप को हम अल्कली मेटल भी कहते हैं, हाइड्रोजन को छोड़कर, हाइड्रोजन को छोड़कर बाकी वालों को अल्कली मेटल भी कहते हैं, because their hydroxides are soluble in water. Hydroxide जैसे lithium hydroxide L I O H, sodium hydroxide N A O H, potassium hydroxide K O H, इस तरह से इनके हाइड्रोक्साइड्स पानी में सॉल्युबल हो जाते हैं और वो बेस जो वाटर में पूरा सॉल्युबल हो, हो जाए उसको हम अल्कली भी कहते हैं। ग्रुप सेकंड, इसको फिर ध्यान से देखो, ये सेकंड पीरियड से शुरू होता है। फर्स्ट में कोई एलिमेंट नहीं है, फर्स्ट पीरियड में कोई भी एलिमेंट नहीं है। सेकंड पीरियड से शुरू करना है आपने। Beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium and radium. Beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium and radium. Symbol आप याद ही कर लोगे, बी ई बेरिलियम का, मैग्नीशियम का एम जी, कैल्शियम का सी ए, स्ट्रांशियम का एस आर, बेरियम का बी ए और रेडियम का आर ए, जो कि एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है।
तो ट्रिक मैंने आपको बता दी एटॉमिक नंबर याद करने की। बेरिलियम का एटॉमिक नंबर याद रखना है आपको फोर, और इसमें एट प्लस करेंगे हम तो ट्वेल्व आ गया। फोर में एट प्लस किया तो ट्वेल्व, फिर इसमें भी एट प्लस करेंगे तो ट्वेंटी आ जाएगा। फिर ट्वेंटी में एटीन प्लस करेंगे तो थर्टी एट, थर्टी एट में फिर एटीन प्लस करेंगे फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स में थर्टी टू प्लस करेंगे तो एटी एट आ जाएगा, क्योंकि इसमें पहले वाला टू नहीं आएगा हमारे पास, उसमें हम टू भी प्लस करते थे ग्रुप फर्स्ट में, सेकंड में एट एट एटीन एटीन और थर्टी टू प्लस करते जाएंगे तो नीचे वाले के एटॉमिक नंबर आते जाएंगे। हाँ, दो बातें और भी याद रखनी है आपने ठीक ठाक कि फर्स्ट ग्रुप में जैसे आप देख रहे हो one S one, two S one, three S one, four S one, five S one, six S one, seven S one, सारे एलिमेंट में एक ही वैलेंस इलेक्ट्रॉन है और सबकी valency one. In other words अगर मैं ऐसे बोलूँ एच वन पॉजिटिव, लिथियम भी one positive, sodium one positive, potassium one positive, rubidium one positive आता है, सीजियम भी वन पॉजिटिव और फ्रांसियम भी वन पॉजिटिव वैलेंसी दिखाता है। क्यों? इनके पास एक ही वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। और ग्रुप सेकंड की वैलेंसी टू, आप देख रहे हो two S two, three S two, four S two, five S two, six S two and seven S two, सबकी वैलेंसी टू, यानी कि beryllium two positive, magnesium two positive, calcium two positive, strontium two positive, barium two positive और रेडियम भी टू।